अंतर्वस्तु। तो इस video में इस पाठ के बारे में हम क्या क्या जानेंगे। पहला, भूमिका, इंट्रोडक्शन, आंकड़ों का प्रबंधन किसे कहते हैं, ये क्या होता है। दूसरा, आंकड़ों को संग्रहित कैसे करते हैं, आंकड़ों को कलेक्ट कैसे करते हैं, कलेक्टिंग data. तीसरा, संग्रहित आंकड़ों को संगठित कैसे करते हैं, आंकड़ों का sangathan या फिर arranging data. और चौथा, pratinidhi maan यानी average, औसत, औसत वैल्यू को देखेंगे। ये देखिए, ये एक आंकड़ा है। मान लीजिए किसी कक्षा में छात्रों के उम्र का ये आंकड़ा या data है। तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि अंठावन प्रतिशत छात्रों की उम्र दस है, तेईस प्रतिशत छात्रों की उम्र ग्यारह है, दस प्रतिशत छात्रों की उम्र बारह है और तेरह प्रतिशत छात्रों की उम्र नौ है। तो ये आंकड़ा है जो आपको रफ आइडिया दे रहा है कि कितने छात्र कितने वर्ष के हो सकते हैं। तो अधिकांश छात्र जो है वो दस वर्ष के हैं। तो डेफिनेशन देखिए, परिभाषा, आंकड़ों को एकत्रित करना, उनका संग्रह, आलेखन और प्रस्तुतिकरण हमारे अनुभवों को संगठित करने और उनसे निष्कर्ष निकालने में हमारी सहायता करता है। आंकड़े किसी भी घटना की प्रवृत्ति दर्शाते हैं। जैसे ये आंकड़े दर्शा रहे हैं कि अधिकांश छात्रों की उम्र दस से ग्यारह वर्ष के बीच में होगी, क्योंकि अंठावन प्लस तेईस इक्यासी परसेंट यानी इक्यासी प्रतिशत छात्रों की उम्र दस और ग्यारह के बीच है। आंकड़ों का संग्रह। आंकड़ों का दिया हुआ संग्रह हमें उससे संबंधित सूचना देता है। यहाँ पे एक आंकड़ा दिया हुआ है, कक्षा सात में दस विषय है, चार विद्यार्थियों के विषय सामान्य ज्ञान में प्राप्त किए गए अंक दिए हुए हैं। हमें बताना है कि सबसे ज्यादा अंक किसको प्राप्त हुए। तो हम देख के बता सकते हैं कि सबसे ज्यादा सौ में से सौ राम है, श्याम को सौ में से निन्यानवे, सोहन को सौ में से अठासी और मोहन को सौ में से नब्बे। तो सबसे ज्यादा अंक राम को मिले, तो उत्तर राम होगा। जो पिछला उदाहरण था उसमें खाली विषय सामान्य ज्ञान के अंक दिए गए थे।
तो ऐसा संभव है कि आंकड़ों का एक दिया हुआ संग्रह हमें उससे संबंधित कोई विशेष सूचना ना दे पाए। जैसा कि पिछले उदाहरण का आंकड़ा जो खाली सामान्य ज्ञान का अंक बताता है, उससे आप ये नहीं जान पाएंगे कि पूरे सात विषय जो है, पूरे सात विषयों का मान जोड़कर छात्रों के अंक कितने हैं और उसमें सबसे ज्यादा किसको आया है। उसके लिए आपको ये आंकड़े चाहिए होंगे जो कि है सारे विषयों के अंक को जोड़कर बच्चों को कितना आया है। तो उसमें सात सौ में से राम को छह सौ आए हैं, श्याम को छह सौ साठ, सोहन को छह सौ तीस और मोहन को पाँच सौ नब्बे। तो सात सौ में सबसे ज्यादा अंक श्याम को आए हैं, इसीलिए उत्तर श्याम होगा। देखिए, वही चार विद्यार्थी जब हम सातों सब्जेक्ट्स का मान जोड़ रहे हैं तो उत्तर बदल रहा है। तो अलग अलग प्रश्न के लिए अलग अलग आंकड़े आपके लिए उपयोगी साबित होते हैं।
आंकड़ों का संग्रह। पिछले दो उदाहरणों से हमने ये जाना कि आंकड़ों को इकट्ठा करने से पहले हमें ये जानना जरूरी है कि हम उसका उपयोग किसके लिए करेंगे। और उदाहरण देखते हैं। आंकड़े बहुत तरीके के हो सकते हैं, जैसे कि नगरों के तापमान का, क्रिकेट में भारत के प्रदर्शन का, आपके मित्रों के वजन का, किस मित्र का कितना वजन है, और खिलाड़ियों द्वारा बनाए गए रन का। इस प्रकार हमने जाना कि आंकड़े कई प्रकार के होते हैं।
आंकड़ों का sangathan. पिछले उदाहरणों से आपने देख लिया कि हमने आंकड़ों को संग्रह कैसे किया, लेकिन संग्रहित आंकड़े जो है उनको कई प्रकार से आप संगठित कर सकते हैं। जैसे कि ये आंकड़ा देखिए, बच्चों का रोल नंबर और सौ में प्राप्त अंक कोई विषय में उनके दिए हुए हैं। यहाँ पे जो आंकड़ा है वो रोल नंबर के अनुसार संगठित है। पहले आंकड़ा पहला रोल नंबर, दूसरा आंकड़ा में दूसरा रोल नंबर, उस तरह से रोल नंबर के अनुसार आंकड़ा संगठित है। तो संग्रहित आंकड़ों को रिकॉर्ड करके संगठित करना होता है। तो जैसा कि ये आंकड़ा मैंने आपको दिखाया, अध्यापिका ने अंग्रेजी में विद्यार्थियों के अंकों का आकलन देखा और ये रोल नंबर अनुसार थे। ये वही वाला आंकड़ा है पर दूसरे प्रकार से संगठित है। जैसे कि पहला उदाहरण में आंकड़ा रोल नंबर के अनुसार संगठित था, पर अब मार्क्स के अनुसार, अंकों के अनुसार ये संगठित है। जो सबसे ज्यादा नंबर आया है उसे सबसे ऊपर रखा गया है, उसके बाद कम किया गया है धीरे धीरे धीरे। जैसे सिद्धांत को सबसे ज्यादा नंबर नब्बे सबसे आगे है, काव्या अस्सी, अमर्त्य पचहत्तर, वैभव सत्तर, आदित्य साठ। तो रोल नंबर के अनुसार ना करके अंकों के अनुसार आंकड़ा को संगठित किया गया है। इसका क्या फायदा? यदि अध्यापिका यह देखना चाहे कि किस विद्यार्थी को कितने मदद की जरूरत है तो वो रोल नंबर के जगह अंकों के हिसाब से आंकड़े संगठित करेगी। जैसा कि इस उदाहरण में अध्यापिका यह देख पा रही है कि सबसे ज्यादा मदद की जरूरत आदित्य को है, उसे सबसे कम अंक मिले हैं और सबसे अच्छा प्रदर्शन सिद्धांत का रहा है। तो इससे अध्यापिका को यह ज्ञात हो गया कि कौन से विद्यार्थी को कितनी मदद चाहिए है। इस प्रकार एक ही आंकड़े को अलग अलग तरह से संगठित करके हम अपने उपयोगी बना सकते हैं। हमने पिछले उदाहरण से देखा कि कैसे एक ही आंकड़े को अलग तरीके से संगठित करके हम अलग अलग कार्य कर सकते हैं। पहला आंकड़ा रोल नंबर के हिसाब से संयोजित था और दूसरा आंकड़ा अंकों के हिसाब से। तो अगर अध्यापिका को रिपोर्ट कार्ड बनाना है तो आप देखे होंगे कि रिपोर्ट कार्ड हमेशा रोल नंबर के अनुसार अध्यापिका लिखती है, तो वो पहला आंकड़ा लेगी क्योंकि उसमें जो आंकड़े थे वो रोल नंबर के अनुसार, और छात्रों की विषय में स्थिति देखने के लिए वो दूसरे आंकड़े का प्रयोग करेगी। pratinidhi maan, औसत, एक ऐसी संख्या जो आंकड़ों के एक समूह की केंद्रीय प्रवृत्ति को निरूपित करती है, मतलब मीन वैल्यू, average बताती है। औसत सबसे अधिक तथा सबसे कम मूल्य के आंकड़ों के बीच में होता है। वो तो जाहिर सी बात है, औसत मतलब बीच का मान, तो बीच का मान सबसे अधिक और सबसे कम मूल्य के आंकड़ों के बीच में ही आएगा। उदाहरण देखिए, राम प्रतिदिन औसतन लगभग पांच घंटा पढ़ता है। तो इसका अर्थ क्या है? राम हमेशा पांच घंटा पढ़ता है? नहीं, कभी वो पांच घंटे से ज्यादा पढ़ेगा, कभी वो पांच घंटे से कम पढ़ेगा, पर लगभग उसके पढ़ने का औसत पांच घंटा आएगा। उच्च उदाहरण से हमें यह समझ में आता है कि राम कुछ दिन पांच घंटे से कम पढ़ता है और कुछ दिन पांच घंटे से ज्यादा, परंतु उसके पढ़ने के समय का केंद्रीय मान लगभग पांच घंटा ही होगा।